नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आप सभी का स्वागत। उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती कांस्टेबल की जो परीक्षा है साठ हजार से अधिक पोस्ट को लेकर के कुछ लोग का लगातार कमेंट देखने को मिल रहा है कि उनके द्वारा आवेदन में किसी न किसी प्रकार की गलती कर दी गई है। तो क्या कुछ संभव आपके ऑप्शंस हैं या आप कह सकते हैं क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, क्या उनको सुधारा जा सकता है, क्या सारी चीज़ें हैं, इस वीडियो में उसकी बात करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जो ऑप्शन है वो दिखाऊंगा, फिर ऑफिशियल नोटिफिकेशन की भी बात हम करेंगे। अगर हम बात करते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर तो यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा टेक्निकल हेल्प डेस्क का। इस पर आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक तो नंबर दिया हुआ है, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं दस बजे से साढ़े छः बजे के टाइमिंग में, और दूसरा यहाँ पर for more queries click here option देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि सबसे पहले आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा कि अब यहाँ से कौन सा प्रश्न का आंसर चाहते हैं। तो सबसे पहले जैसे क्वेरी में सबसे पहला ऑप्शन क्या है कि can I apply through mobile other devices, यानी कि क्या आप मोबाइल वगैरह से फॉर्म भर सकते हैं। तो इसका आंसर देखने को मिलेगा कि नहीं भर सकते हैं, केवल आप डेस्कटॉप या लैपटॉप से ही भर सकते हैं। इसी प्रकार बाकी भी क्वेश्चन है वो तो आप पढ़ लेंगे। मेन आप देखेंगे कि क्या गलती किसी प्रकार की आपने की है, इसको लेकर के कोई यहाँ पर प्रश्न है। तो यहाँ पर लिखा है my photo and signature is not clear visible, then will my application get rejected, my photo and signature size is huge, तो रिड्यूस कैसे कर सकते हैं, या रीअपलोड कर सकते हैं फोटो, फोटो को, या फिर all information can I edit during the registration process, तो फाइनल सबमिट से पहले तो कर ही सकते हैं, मतलब कि जो प्रीव्यू करके दिखाता है ना उससे पहले कर सकते हैं। इसी प्रकार पेमेंट आपका कट गया है पर सक्सेस नहीं हुआ है, edit my basic information after submission, ये एक ऑप्शन का आंसर अगर आप देखेंगे कि क्या मैं एडिट कर सकता हूँ बेसिक इंफॉर्मेशन सबमिट करने के बाद, तो नहीं, आप नहीं कर सकते। केयरफुली रिव्यू कर लीजिए फाइनल सबमिट करने से पहले, ये चीज़ यहाँ पर क्लियर की गई है सातवें पॉइंट में। आगे देखेंगे आठवें पॉइंट में बात किया गया है कि डेट ऑफ बर्थ और कैटेगरी अगर गलत पड़ गई है तो क्या इसे बाद में बदला जा सकता है, इसको लेकर के भी लिखा हुआ है नहीं, आप जो है वो नहीं बदल सकते हैं। नवे पॉइंट में ओटीपी नहीं आ रहा है कि with which OTP should I verify, मतलब किसको करना है ओटीपी, कौन से ओटीपी को वेरीफाई करना है, और एक्सपायरी जो है वो टाइम ओटीपी का क्या है। इसी प्रकार will I get communication of the registration number after completion of application, और इसी प्रकार बारहवें पे can I register on the last date of registration. और तेरहवां प्रश्न भी आप देखेंगे थोड़ा सा आपसे मिलता जुलता है कि अगर हमने लिखा है if I have entered wrong detail in the application can I register again, कि अगर मैं कोई गलत इंफॉर्मेशन जो है वो आपका वहां पर डाल देता हूं तो क्या मैं फिर से रजिस्ट्रेशन कर सकता हूं, तो इसका भी आंसर है no multiple application for the same post will be rejected. तो ये अभी आपको यहाँ पर ये नहीं सोचना है कि नहीं कर सकते, अभी मैं आपको दिखाऊंगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी कि आप क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को समझिएगा। तो ये तो मैंने सारे क्वेश्चन इसलिए दिखा दिए जो इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर थे, और ये आपका नंबर भी मैंने दिखा दिया जहां पर आप सहायता जो है वो ले सकते हैं। और इसी में ही आप देखेंगे एफ ए क्यू करके लिखा हुआ है, इस पर भी क्लिक करेंगे तो सारे इस जो ऊपर क्वेश्चन आपने देखे ना वो सब यहाँ पर आपको भी देखने को मिल जाएंगे। वही सारे क्वेश्चन ही है लगभग कि अगर आपने एंटर डिटेल जो भी है वो गलत कर दी है तो क्या उसको जो है वो रजिस्टर अगेन कर दें, तो इसमें भी ना ना करके ही सब आंसर हैं। अब मैं आपको लेकर चलता हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन में, जो आपको हेल्प करेगा चीज़ों को और बेहतर समझने में। तो ये है आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन। यहाँ पर आप देखेंगे तो जहाँ पर बात की गई है ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया, इसी में आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक टिप्पणी करके हेडिंग देखने को मिलेगी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि शुल्क जमा करने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थी द्वारा शुल्क जमा करने की दिशा में ही उसका आवेदन स्वीकार होगा और यदि आप निर्धारित अंतिम तिथि के बाद करते हैं तो फिर वो निरस्त माना जाएगा। और इसी में पहला पॉइंट अगर देखेंगे तो अभ्यर्थी आवश्यकता होने पर शुल्क जमा करने के उपरांत आवेदन की अंतिम तिथि के पहले अपना विवरण केवल एक बार जो है वो संशोधित कर सकता है। इस बात को यहाँ पर जिक्र किया गया है कि आप फीस सबमिट कर देते हैं और आवेदन की जो लास्ट डेट है उससे पहले बात की गई है, जबकि आप देखेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट पर ऐसा अभी कहीं देखने को नहीं मिला है, तो हो सकता हो आगे आपको देखने को मिल जाए, पर इसमें इस बात का जिक्र किया गया ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कि अंतिम तिथि के पहले अपना विवरण केवल और केवल एक बार आप संशोधित कर सकते हैं, परंतु आप मोबाइल नंबर नहीं चेंज कर सकते, ईमेल नहीं चेंज कर सकते और आधार नंबर में भी कोई परिवर्तन नहीं कर सकते हैं। तो इस बात का उल्लेख किया गया है कि एक बार आपको करेक्शन का मौका मिलेगा, परंतु यहाँ पर लास्ट डेट से पहले की बात की गई है और लास्ट डेट आपकी 16 के करीब है और अभी तक तो कोई देखने को नहीं मिल रहा है। हो सकता हो कि आप जहाँ पर फॉर्म भर रहे हैं वहीं पर ही आपको देखने को मिल जाए, या फिर जो ऑफिशियल वेबसाइट में जहाँ से आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पर अलग से मिल जाए आपको ऑप्शन। तो जैसे कोई होगा अपडेट तो देंगे। आगे भी लिखा है कि आवेदन की अंतिम तिथि के बाद उसमें किसी परिवर्तन संशोधन के लिए अगर कोई अनुरोध बोर्ड द्वारा स्वीकार नहीं किया जाएगा और अभ्यर्थी मतलब अगर लास्ट डेट खत्म हो जाएगी उसके बाद फिर कोई नहीं होगा संशोधन। इसीलिए यहाँ पर मैंने बात की कि लास्ट डेट से पहले ही बात किया गया है कि आप संशोधन कर सकते हैं। एक और नोटिफिकेशन में पॉइंट लिखा है उसको भी मैं दिखा देता हूँ, क्योंकि कई ऐसे कैंडिडेट होंगे जो सोच रहे होंगे कि अगर मैंने एक बार रजिस्ट्रेशन कर दिया है तो क्या मैं दोबारा नहीं कर सकता, वो वाला रजिस्ट्रेशन आपका हट जाएगा बाद वाला। तो उसको लेकर के यहाँ पर बात की गई आवेदन प्रक्रिया के अन्य महत्वपूर्ण बिंदु में बिंदु नंबर 2। वीडियो सभी लोग लाइक जरूर कर दीजिएगा अगर एक भी पॉइंट यहाँ पर आपको हेल्पफुल लगे। तो अभ्यर्थीगण को निर्देश दिए जाते हैं कि उनके द्वारा केवल और केवल एक ही आवेदन पत्र जो है वो भरा जाए और यदि किसी अभ्यर्थी के द्वारा एक से ज़्यादा आवेदन किया जाता है तो उस कंडीशन में उसके द्वारा अंतिम सबमिट किया गया आवेदन ही स्वीकार होगा। यानी आप मल्टीपल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए एक रजिस्ट्रेशन में आपने कुछ गड़बड़ कर दिया, मोस्टली चीज़ें रजिस्ट्रेशन में ही भरा ली गई थी, तो आप क्या कर सकते हैं, दूसरा रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और उस रजिस्ट्रेशन जो बाद वाला रजिस्ट्रेशन होगा वही मान्य होगा। इन्होंने खुद ही लिखा है कि अगर आप एक से अधिक आवेदन पत्र भरते हैं तो किसी अभ्यर्थी द्वारा एक से अधिक आवेदन करने पर उसके द्वारा लास्ट में जो सबमिट किया गया आवेदन होगा वो स्वीकार होगा। तो ये आपके पास सबसे बेहतर मौका है इन केस आपको लास्ट डेट से पहले करेक्शन का मौका नहीं मिलता है। तो ये भी ट्राई करके देख लीजिएगा, जहां पर आप मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इसको बदल लीजिएगा, क्योंकि ओटीपी वगैरह की जो है वो फिर दिखा देगा कि मैच कर रहा है, तो इस चीज़ को एक बार देख लीजिएगा। तो बाकी कोई और प्रश्न हो तो कमेंट में पूछ लीजिएगा। वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।